क्रिश्णा फ्रेंड्स मेरा नाम उमा जंदल है और आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल कॉमर्स नेट पॉइंट फ्रेंड्स पेपर टू की यूनिट 6 जिसके अंदर हम सामुहिक सौधेवाजी यानि कलेक्टिव वागिनिंग के बारे में पढ़ रहे थे और इसकी लास्ट क्लास में हमने इसके उदेश्यों तथा प्रकारों के बारे में पढ़ा था और आज की क् सबसे पहले होता है हमारा प्लांट लेवल जैसे हम प्राथमिक स्टर भी कहते हैं और Изडिस्ट्री लेवल यानि कि जिससे हम औद्दयोग इNowaksi इस इसमें थे उसके पर दते हैं यह सोधेवाजी चोटे स्वर्य होती है इसमें किसी उद्योग की एक इकाई के प्रबंद को और उसी इकाई के व्यापार संग के मध्य होती है तो देखिए कोई एक इंडस्ट्री होती है जब कोई एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है मान लीजे तो उसकी क्या होती है उसकी कई सारी ब्रांचीज होती है तो उसके बहुत सारी branches होती है, बहुत सारी plants होती है उसकी, तो जो हमारा प्राथमिक स्तर होता है, यानि कि जो plant level होता है, वो उसकी branches, यानि उसकी units पर होता है, ठीक है, तो एक proper जो unit है किसी industry की, जाहे वो कोई दिली में work कर रही है, या फिर वो किसी और state में काम कर रही है, तो वो सरिफ उसी level पर होता है, ठीक है, तो उसके अंदर जो हमारे जो उसi unit के जो हमारे व्यापार संग होते हैं, जो उसके प्रबंदप होते हैं, उनके बीच आपस में सोधे बाजी होती है, और जो उससे नियम बनते हैं, और जो उससे मतलब, जो उसमें decide होता है सोधवाजी में वो सिर्फ उसी unit पर लागू होता है ठीक है उसी unit पर वो सारे नियम लागू होते हैं जिसके भी सोधवाजी होई होती है तो देखे इसका छेत्र और सीमा उसी इकाई तक सीमित होता है इसमें उसी इकाई से संबंदित मुद्दों पर बात की जाती है तो अगर उस industry की कोई मान लीजे दिली वाली ब्राँच में अगर कोई problem हो रही है तो जो दिली वाली ब्रांच में प्राब्लम हो रही है तो सिर्फ उसी मुद्णों पर बात होगी और उसी के जो नियम बनेगे वो उसी unit पर लागू होगे इसका जो effect होगा वो पूरी industry पर नहीं पड़ेगा या इसकी जो other branches हैं उस पर नहीं पड़ता है इसके अंदर ये छोटे level की जो होती है वो bargaining होती है इसके अंदर दूसरे नहीं किसी branch पर effect पड़ता है नहीं किस यूनिट पर effect पड़ता है नहीं पूरी industry पर effect इसका पड़ता ह तो यह प्राथम में स्तर यानि कि प्लांट लेवल की भागे नहीं होती है उसके बाद नेक्स आती है हमारी उद्योगिक स्तर यानि कि इंडस्ट्री लेवल तो देखिए यह सौदेवाजी किसी उद्योग के कई व्यापार संगों और उचस्तर के प्रबंदकों के मत्य होती है इसमें सौदेवाजी में के द्वारा यदि कोई अनुबंध होता है तो वह पूरे उद्योग पर लागू होता है तो plant level में क्या था कि वो सिर्फ छोटे level पर यानि कि सिर्फ एक unit पर ही उसका effect होता था लेकिन जो industry level पर bargaining होती है उसमें क्या होता है उसमें कई व्यापारसंग यानि कि कई जो हमारे branches होती हैं उनके सभी के व्यापारसंग इसके अंदर लागू होते हैं और जो उच तर के प् इसके अंदर जितनी भी branches होंगी हमारी चाहे वो दिल्ली वाली है चाहे वो कॉलकेटा वाली है या फिर किसी कोई other state वाली है कितनी भी units हैं अगर वो पूरी इंडस्ट्री के अंदर तो सभी के उपर जो हमारा अनुबंध होता है जो contract होता है वो लागू हो जाता है ओके य अगर माली जो working condition सची नहीं है या कोई वेतन बढ़ाना है अतिरिक तलाब ऐसे जितने भी मुद्य होते हैं तो यह सभी पूरी industry पर लागू होते हैं और यह उद्योग में एक रुपता लाता है क्योंकि इसके अंदर सभी units को एक समान वेतन या फिर कोई working condition है या फिर कोई extra bonus है वो सभी को एक समान दिये चाते हैं उसके बाद आता है हमारा रास्ट्रिय स्तर यानी की national level तो देखिए यह किसी संगठन के नियोकताओं और रास्ट्रिय संग के मध्य होता है यह सोधेवाजी सरकारी प्रतिनिदियों की मौजूदगी में होता है दोनों के होता है यानि उस रास्ट्र के सभी और द्योगों पर लागू होता है तो दिखिए जो हमारे national level की collective bargaining होती है उसके अंदर क्या होता है उसके अंदर जो रास्ट्रिय संग होते हैं जैसे कि व्यापार संग होते हैं इसी तरीके से रास्ट्रिय संग भी होते हैं और जो संगठ तो वहां पर क्या होता है एक तरीके से एक नियम बनेगा जो पूरे रास्टर के उद्योग उपर लागू होगा तो इसलिए जो हम इसके अंदर सरकारी प्रतीनिदी है वो भी मौजूद होते हैं तो इसके अंदर जो होता है वो सभी अपने-पने मुद्वों पर बात करते हैं अगर इसके द्वारा कोई अनुबंध होता है तो वो पूरे रास्टर पर लागू होता है यानि कि उस रास्टर के जितने भी उद्योग होते ह है ठीक है जितने भी वहाँ पर organization चल रहे हैं सभी के अंदर लागू होता है ठीक है तो यह है किसी रास्टर के सभी उद्योगों में एक रूपता लाता है किन्तु भारत जैसे देशों में इसका लागू होना बहुत मुश्किल सा हो जाता है जिसकी वज़ा देश का बड़ा तथा उद्योगों में समानता की कमी है तो देखिए जो यह रास्टर लावल पर जो collective bargaining होती है इसके अंदर क्या होता है यह सभी उद्योगों में एक रूपता लाता है जिसके द्वारा सभी को एक समान जो वेतन है वो मिलता है एक समान यहाँ पर extra bonus मिलते हैं एक समान working conditions व तो पूरे उद्योग में उसी चीज़ पूरे रास्ट में उसी के अनुसार जो है वो हमें rates लेने होते हैं ठीक है तो इसी तरीके से जो है वो हमारी national level की bargaining भी होती है लेकिन जैसे भारा जैसे जो बड़ा देश है वहां पर इसका लागू होना बहुत मुश्किल सा हो जाता है और साती साती जो हमारा देश है वहो भी बहुत बड़ा है तो इसलीए यह मुश्किल हो जाता है क्योंकि कई बार क्या होते हुव हैं हमारे जो बहुत में उद्लध मुशिप fix कर देना उनके लिए नियम बना देना वो बहुत मुश्किल होता है तो इसलिए जो भारत जैसे देश हैं वहाँ पर नेशनल लेवल पर collective bargaining होना बहुत मुश्किल हो जाता है ओके तो यह थे हमारे सामुहिक सोदेवाजी के स्तर आज के लिए इतना ही आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में बने झाल झाल